हेलो दोस्तों, welcome to abhi classes। मैं अजीत कुमार आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। फिर से मैं आप लोग के लिए एक नया अपडेट लेकर के आया हूँ। ये अपडेट आप लोग के economics से रहेगा, यानी क्लास टेंथ के लिए, और क्लास टेंथ का चैप्टर फाइव, चैप्टर फोर तक मैंने आपको वीडियो लेक्चर डाल दिया था, क्वेश्चन आंसर नहीं डाले हैं। हम सोच रहे थे कि इस चैप्टर को खत्म करके क्वेश्चन आंसर डालें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यह उपभोक्ता अधिकार चैप्टर का नाम है। उपभोक्ता हर कोई है, हर व्यक्ति एक उपभोक्ता है, आप भी एक उपभोक्ता है। तो आपके लिए ये चैप्टर ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आखिरकार एक उपभोक्ता के पास कौन-कौन से अधिकार हैं, वो क्या-क्या कर सकते हैं, ये सारी बातें आप लोग के सीखना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। तो इस वीडियो में हम लोग समझेंगे कि कैसे एक उपभोक्ता का शोषण किया जाता था और फिर से उन्होंने इसके लिए विषय में आंदोलन किया और फिर उन्होंने अपने अधिकार की मांग किया और धीरे-धीरे उनको अधिकार मिला गया और उस अधिकार का कैसे उपयोग करते हैं और अभी भी किस प्रकार से हनन किया जाता है और अगर आपका हनन किया जाता है तो आप उससे कैसे बच सकते हैं, ये सारी बातें हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। अगर आप एक उपभोक्ता है और अगर आप इन सभी चीज़ों को समझना चाहते हैं तो एक उपभोक्ता होने के नाते ये सारी चीज़ें आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो चलिए मैं आपको इस तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग को बता देता हूं कि अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो ज़रूर से ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको यहां पर हर डे एक नया अपडेट मिलेगा NCERT सॉल्यूशन, वो भी हिंदी में, और पूर्ण रूप से आपको क्वेश्चन आंसर भी दिया जाएगा जो किसी दूसरे चैनल्स में आपको हो सकता नहीं मिलेगा। तो इसके लिए आप जरूर से जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम बात जो लिखे हैं कि जो इस चैप्टर में बुक में लिखा गया उसके आधार पर हम बात करते हैं कि आर्थिक व्यवस्था में उपभोक्ता का बहुत बड़ा योगदान हो जाता है, क्योंकि वह उपभोक्ता ही है जो वस्तुओं और सेवाओं की मांग करता है। अगर एक उपभोक्ता नहीं रहेगा तो वह वस्तुओं और सेवाओं की मांग कौन करेगा। हम सभी एक उप-, उपभोक्ता हैं। इस अध्याय में हम बात करेंगे कि कौन-कौन से अधिकार उपभोक्ता के पास हैं और अपने अखबारों में बहुत बार उपभोक्ता के अधिकार और उपभोक्ता को न्यायालय के विषय में पढ़ा होगा। अगर आप न्यूज़ नहीं पढ़ते तो शायद ये बातें नहीं सुनी होंगे, अगर आप न्यूज़ पढ़े, पढ़ते हैं जरूर सुनेंगे। आखिर ये सब क्या होते हैं, सरकार उपभोक्ता के लिए क्या कर सकती है और क्या करते हैं, इन सवालों के जवाब आपको इस अध्याय में मिलेंगे। और इस अध्याय में मुख्य लक्ष्य उपभोक्ता और को और उनके अधिकार के विषय में और उनके कार्यों के विषय में बतलाना चाहेंगे और कुछ कहानियों के विषय में देखेंगे। और इन अध्याय में, इस अध्याय में मुख्य रूप से निम्न बातों पर चर्चा करेंगे कहानी के अध्याय पर। और इस अध्याय में हम लोग उपभोक्ता आंदोलन के विषय में बात करेंगे, दूसरा उपभोक्ता अधिकार के विषय में बात करेंगे और फिर हम आगे जाकर चलेंगे उपभोक्ता आंदोलन को आगे बढ़ाने के संबंध में क्या-क्या बातें हुई थी। तो सबसे पहला पॉइंट जो है वो हम इस वीडियो लेक्चर में आपका क्लियर कर देंगे और वो है उपभोक्ता आंदोलन। आखिरकार ये उपभोक्ता आंदोलन होता क्या है? उपभोक्ता आंदोलन, हम लोग उत्पादक भी है और उप-, उपभोक्ता भी है, यानी कि इस ल-, इस लाइन का अर्थ हो गया कि हम लोग वस्तु का उत्पादन करते भी हैं और उसका उपभोग भी करते हैं। हो सकता है कि हम किसी अन्य वीडियो, कह सकते हैं कि ए वस्तु का उत्पादन करते हैं और हो सकता है हम किसी बी वस्तु का उपभोग करते हैं। एग्जाम्पल के लिए एक गन्ने का उगाने वाला किसान हो सकता है वो गन्ना नहीं खाता होगा क्योंकि वो चावल या रोटी खाता होगा, तो हो सकता। और अगर वो जो बी उत्पादन कर रहा है यानी कि जो चावल और रोटी का कह सकते हैं कि चावल और गेहूं का उत्पादन कर रहा है, तो वो हो सकता है गन्ना नहीं खाता होगा। यानी कि जो उत्पादक है वह उपभोक्ता भी है और हो भी सकता है नहीं हो सकता है, लेकिन हमेशा एक उत्पादक क्या है, उपभोक्ता होगा ही होगा। तो ये लाइन आपको याद रखना है। और हम लोग प्राथमिक, द्वितीय या तृतीय क्षेत्र में काम करते हैं, इसलिए हम एक तरीके से उत्पादक हैं। अब हम बाजार से ढेर सारी वस्तुओं और सेवाओं को खरीदते हैं, इसलिए हम क्या है, उपभोक्ता है। यानी कि इस दो लाइन से आपको क्लियर हो गया कि उत्पादक क्यों है और उपभोक्ता क्यों है। चलिए आगे देखते हैं क्या हुई बात। अगर देखा जाए तो आज हर चीज उत्पादन के लिए नियम व शर्तें हैं। अब अगर इसलिए बाजार में उपभोक्ता की सुरक्षा का भी कुछ नियम व शर्तें बनाए गए हैं। यानी कि अगर आप कोई भी वस्तु खरीदने के लिए जाते हैं तो उसमें क्या नियम व शर्तें लगा रहता है। आप अगर देखते हैं कि कोई भी कंपनी अगर आपको ऑफर मारती है तो उसमें टी एंड सी लिखती है। आपने ध्यान नहीं दिया होगा कि आखिरकार ये टी एंड सी क्यों लिखता है। टी फॉर टर्म और इस एंड का मतलब एंड होता है और सी फॉर कंडीशन, यानी कि टर्म एंड कंडीशन, नियम व शर्तें लागू। किसी भी एड्स या किसी भी चीज के प्रचार में ये बातें लिखी रहती है। तो हर चीज में अगर टर्म्स एंड कंडीशन यानी कि नियम व शर्तें हैं तो एक उपभोक्ता के लिए ये चीज क्यों नहीं जरूरी होना चाहिए। जब यह नहीं था तब उपभोक्ता को बहुत ज्यादा शोषण किया जाता था। शोषण का अर्थ होता है कि उसको मतलब कि ठगना आदि वगैरह क्या कहलाता है, शोषण कहलाता है। और जब यह कानून नहीं था तो हर दुकानदार हमेशा ग्राहक को गलती निकालते थे, यानी कि दुकानदार ही ग्राहक का गलती निकालता था कि दुकानदार हमेशा अपने आप को सही बताता था और ग्राहक को क्या बताता था, गलत नहीं, इन्होंने ही गलती किया है, मेरी गलती से इनका सामान खराब नहीं हुआ है। वे हमेशा यही करते थे कि अगर आपको हमारा सामान पसंद नहीं है तो कहीं और चले जाओ, यानी कि दुकानदार के पास हमेशा यह बात कहने को मिल जाता था कि अगर तुम्हें मेरा सामान पसंद नहीं है तो तुम कहीं और चले जाओ। और भी कारण थे जिससे उपभोक्ता का शोषण किया जाता था। क्या क्या, अधिक दाम लेकर के, यानी कि जितना दाम लिखा हुआ है उससे भी ज्यादा दाम ले लिया जाता था। दूसरा, वजन या नापतोल में कमी करके, वजन या नापतोल में वो कमी करके इसका उदाहरण करते थे। अगला, नकली वस्तुओं को देकर के, यानी कि वो वस्तु के स्थान पर किसी दूसरे उसी प्रकार के उसी तरह से दिखने वाले नकली वस्तु को देकर के उपभोक्ता का शोषण करते थे, यानी ठगने का काम करते थे। फिर क्या, बिल, बिल नहीं दे करके, यानी कि बिल को पर्चा कहते हैं, यानी स्लिप वगैरह दे करके वो नहीं देते थे, जिससे आपको उसके विषय में सही जानकारी नहीं होती थी और आपसे वो ज्यादा दाम ले लेता था। तो ये कुछ तरीके थे जिससे क्या होता था, उपभोक्ता का शोषण होता था। और इनसे बचने के लिए क्या किया जाए, ये सब तब जाकर खत्म हुआ जब उपभोक्ता ने क्या किया, आंदोलन किया। उपभोक्ता आंदोलन प्रारंभ हुआ। उपभोक्ता आंदोलन 1960 से लेकर के 1980 तक चली और उपभोक्ता संस्थाएं बृहद स्तर पर, यानी कि बहुत बड़े स्तर पर उपभोक्ता अधिकार से संबंधित आलेखों के लेखन और प्रदर्शनी का आयोजन करने लगी थी। आखिरकार ये क्या था? लोगों को बताया कि क्या होना चाहिए, क्या अधिकार क्या होना चाहिए किसी भी लोगों का, किसी भी उपभोक्ता का, और सरकार पर दबाव डाला कि कोई एक कदम बढ़ाए, यानी कि वो कोई कदम बढ़ाए इसके खिलाफ कि उपभोक्ता का जो शोषण हो रहा है उसके खिलाफ वो कदम बढ़ाए। और फिर 1986 यानी कि 1986 में सरकार उपभोक्ता सुरक्षा अधिनियम पास किया और इसे हम लोग कोपरा के नाम से भी जानते हैं, इस उपभोक्ता सुरक्षा अधिनियम को। तो अब हम लोग देखते हैं कि उपभोक्ता अधिकार क्या होता है। तो चूंकि हम उपभोक्ता अधिकार को आने वाले वीडियोस में चर्चा करेंगे, तो अभी तक के लिए इतना ही। उम्मीद करेंगे आप लोग को ये वीडियो लेक्चर पसंद आया होगा और आने वाले वीडियोस के लिए हमारे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो अभी तक के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।